आपका अपनी यूट्यूब चैनल य thriving डाटनर्स में देखेंज अपने युट्यूब चैनल यश गाडनर्स में श्रीर हम बात करेंके यह स्पैर ङसन को बल्प से कैसे गरुवाइं के ब्ल्प अर वरेथ खेलिए इसकिलेजोच यहzus उप में लुभ Deep तो बात कर लेते हैं इसके potting mix की potting mix के लिए friends हमें चाहिए 25% cocopeat 25% cow dung compost and 50% garden soil friends इस mixture मैंने पहली से ही तियार करके रखा हुआ है इस pot में pot मैं छोटा ले रही हूँ उसका reason है कि स्पेरेक्सिस के बल्स का size छोटा होता है तो इसलिए हमें pot भी छोटा ही लेना चाहिए friends इस जो composition मैंने आपको बताई है उस composition में मैं mix कर दूँगे 3 gram के करीब antifungal powder friends यह antifungal powder जो है मैं trichoderma ले रही हूँ आप साफ भी ले सकते हैं और भी कोई antifungal powder ले सकते हैं अगर मैं trichoderma ही prefer करती हूँ friends इसको अच्छे से mix कर लेंगे हम यह देखिए friends इसको मैं mix कर लेती हूँ उसका reason यह है friends कि अगर आपके soil में कोई भी fungus होगी तो आपके bulbs को attack नहीं करेगी और अगर bulbs से भी fungus मौजूद होगी तो वो भी finish हो जाएगी और आपके bulbs safe रहेंगे तो friends से हमारा potting mix ready है अब हम इसमें bulbs को soak करेंगी friends से देखिए यह जो pointed portion है यहां से shoot निकलेगी और यह lower portion से friends roots निकलती है तो इसको हम ऐसे sow कर देंगे just ऐसे push करना आपको soil में और कुछ भी नहीं करना है friends यह देखिए मैं इसमें 4 bulbs को लगा रहे हूं क्योंकि friends bulbs की tendency होती कि वह multiply होते रहते हैं bulbs under the underground तो इसलिए मैं 4 ही बल्ब लगा रहे हूं इसमें यह देखिए तो अब इसको मैं soil से cover कर दूंगी तो जैसे कि आप देख सकते friends मैंने इसको soil से cover कर दिया है तो अब देखते हैं कितना time लेता है grow करने में वीडियो में बने रहे हैं friends अज फूरे 10 दन हो चुके हैं हमें sparexis के bults को grow कि और आप देखिए यह sprout होना शुरू हो गया है चारो bults में different different growth देख सकते आप यह देखिए सबसे जादा growth है इस वाले में यह देखिए इस में से दो यह और एक ही छोटा सा तीन sprouts निकल रहे है friends से दिख रहा होगा आपको बार एक सा sprout यह देखिए और इस bulb में से दो दो sprout इस bulb में से और इस वाले bulb में से भी तीन sprout और इस में से एक sprout निकल रहा है friends तो यह हमारे 10 दिन का result था हमारे चारो bulps sprout होगे friends friends अगर आपको मेरे द्वारा बनाएगे वीडियो पसंद आती है तो friends please like किजे, share किजे और subscribe किजे मेरे चैनल को thank you friends, thanks for watching my video